नमस्कार, मैं हूँ साधना सिंह और आप देख रहे हैं IBN9NEWS। आइए नजर डालते हैं आज की ताजा तरीन खबरों पर।
डॉक्टर्स और हेल्थ वर्कर्स देश भर में कोरोना के खिलाफ अपनी जान की बाजी लगाकर मैदान में डटे हैं, वो भी सिर्फ इसलिए क्योंकि उन्हें हर देशवासी को बचाना है। दरअसल ये हालात समूचे देश में हैं, लेकिन देश के दिल मध्य प्रदेश के मिनी मुंबई में हालात कुछ अलग ही हैं। दरअसल यहाँ देश में पहला कोरोना पॉजिटिव मरीज आ जाने के बाद ही डॉक्टर और पैरामेडिकल स्टाफ हरकत में आ गया था और इसके बाद तो धरती के ईश्वर यानी डॉक्टर और ना ही हेल्थ वर्कर की टीम दिन देखती है और ना ही रात। उन्हें खुद की फिक्र नहीं रहती है और ना ही अपने परिवार की, क्योंकि डॉक्टर्स एक ऐसे मिशन पर हैं जहां से वो जीत के अलावा कुछ और देखना ही नहीं चाहते हैं।
जारी है। इंदौर में भी लगातार जो है वो पिचहत्तर पेशेंट्स अभी तक मिल चुके हैं। ऐसे में हर कोई अपने घर में बैठा है, हर कोई खुद को सुरक्षित करना चाह रहा है, लेकिन आप लोग जो हैं स्वास्थ्य विभाग का अमला जो है वो लगातार फील्ड में बना हुआ है, घर से दूर हैं आप, फिर भी आप अपने आपका जो कर्तव्य है उसका निर्वहन कर रहे हैं।
आ, मुझे लगता है कि ये मेरी ड्यूटी और मुझे करना चाहिए, क्योंकि स्वास्थ्य विभाग में अगर ये डॉक्टर्स अपनी ड्यूटी ठीक से निभाएंगे तभी अपन इस कोरोना की जो लड़ाई है इसको जीत पाएंगे। और अगर अपना अपनी ड्यूटी अपन सही तरीके से करते हैं तो आ, अपन निश्चित ही कोरोना पे विजय पाएंगे।
परिवार की बात करें सर, तो परिवार का क्या रिएक्शन है जब आप घर से निकलते हैं ड्यूटी के लिए, तो परिवार वालों का क्या कहना होता है?
बीवी भी हैं, बच्चे भी हैं।
शुरू शुरू में जब मेरी ड्यूटी एयरपोर्ट पे लगाई गई थी इसके स्क्रीनिंग के लिए, तब थोड़ा सा मुझे लगा था कि अरे यार ये कौन सी डिजीज़ है, कहाँ से आ गई है। लेकिन चूँकि मेरी बीवी भी डॉक्टर है और तो उसने मुझे वो काफ़ी हौसला अफजाई की और बच्चों ने भी कहा कि नहीं पापा बिल्कुल आप करो, और तब से मैं अभी तक लगातार इसमें ड्यूटी निभा रहा हूँ।
कैसा लग रहा है अभी आपको ड्यूटी पर?
कभी कभी तो डर लगता है, रात को कभी कभी नींद भी नहीं आती, सपने भी आते हैं गंदे गंदे से, पर ठीक है, अच्छा लगता है कि काम कर रहे हैं अपन और काफ़ी हद तक अपन ने इस पर विजय पाई है।
कुछ जो कुछ ऐसे डॉक्टर हैं जो कुछ अभी काम भी नहीं भी कर रहे हैं, मतलब ऐसे डर रहे हैं, तो उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे?
आ, मेरा उनसे यही कहना है कि डरे नहीं, बिल्कुल भी काम पर आएँ और अच्छे से काम करें, अपन ज़रूर इस पर विजय पाएंगे।
आपका नाम बताएं।
डॉक्टर अनिल डोंगरे।
मैम बताएं कि अभी आप यहाँ पे हैं और हस्बैंड ड्यूटी पे हैं, आप कैसे टाइम स्पेंड करते हैं परिवार में?
टाइम तो मैं खुद डॉक्टर हूँ तो मैं उस तरीके उस तरीके से करती हूँ कि घर मैनेज कर रही हूँ जब तक हस्बैंड नहीं रहते हैं। उस बीच बच्चों को भी सिखा दिया है कि उन्हें क्या करना है क्या नहीं करना है, घर पे ही रहना है और मतलब खाना खाना है, खाना खाने से पहले हाथ धोना है, सैनिटाइज़र हमने पास में ही रख रखा है कि जितने बार जब भी लगे किसी बाहर के गेट को, डोर को टच करते हैं तो सैनिटाइज़ करना है हाथ।
मैम, कैसा लगता है जब एक परिवार सब घर में कैद है, लॉकडाउन चल रहा है, सबको समझाइश दी जा रही है कि आप घरों में ही रहें और ऐसे में आपके जो हस्बैंड है बाहर जाके काम कर रहे हैं, उनको कितना खतरा होता है और आपको कैसा लगता है?
शुरू में तो बहुत थोड़ा सा डर लगता था, पर क्योंकि अब इतने केसेस निकल रहे हैं, बीइंग अ डॉक्टर उनकी को अपने काम करने की ज़रूरत है और हस्बैंड का कहना है कि अगर हर कोई ऐसा सोचेंगे कि मैं भी घर पे रहूँ तो कौन आगे आएगा, कौन काम करेगा। और मैं खुद डॉक्टर हूँ तो इस चीज़ को समझती हूँ कि डॉक्टर का फ़र्ज़ क्या होता है और उनको निकलना ही है। तो थोड़ा बहुत डर के साथ एक रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि नहीं, आपको अपना टाइम और अपना फ़र्ज़ निभाना है तो आपको घर से बाहर निकलना पड़ेगा। और बाकी सब जो घर में हैं वो उनका प्लस पॉइंट है इस आज के समय का।
आपके बच्चे भी हैं, मतलब बच्चों को भी कैसा लगता है जब आपके मतलब हस्बैंड नहीं है, पापा नहीं रहते हैं उस टाइम?
नहीं। तो बच्चे पूछते हैं, उनको भी चिंता रहती है कि मम्मी पापा चले गए क्या, सबसे पहले उठते से ही कि पापा चले गए क्या, और सोते समय कि पापा कब तक आएँगे। इवन मैं तो डिस्टर्ब ना हो करके फ़ोन भी नहीं लगाती हूँ, बस मैसेज कर देती हूँ उनको, जब टाइम मिलता है वो रिप्लाई कर देते हैं। तो बच्चों को यही लगता है कि पूरा इतने समय के लिए पापा बाहर रहते हैं तो उनको भी चिंता है कि पापा ठीक हैं और जल्दी घर आ जाएँ तो उन्हें पता रहे ताकि वो बात कर सकें। उसमें भी बच्चों को तो हम डॉक्टर साहब से दूर ही रखते हैं कि ज़्यादा पास भी नहीं आने दे रहे हैं।
मैम, ऐसी भी खबरें आ रही है, ऐसे भी विजुअल आ रहे हैं कि जो डॉक्टरों पे हमला भी कर रहे हैं, तो ऐसे में कैसा लगता है आपको, क्योंकि आपके पति भी बाहर रहते हैं ऐसे में?
नहीं, ऐसे में तो बहुत बुरा लगता है कि आ, मतलब आप डॉक्टर्स या जो भी हेल्थ वर्कर्स हैं वो बाहर क्यों निकल रहे हैं, मतलब आम आदमी की ज़रूरत के लिए, उनकी सेवा के लिए, उनके ट्रीटमेंट के लिए, उनको हेल्प करने के लिए। तो ऐसे में लोगों को समझना चाहिए डॉक्टर्स को कि वो अपनी जान पे खेल के भी आपको सेवा दे रहे हैं, आपका सैंपल लेने निकल रहे हैं, तो आपको कोऑपरेट करना चाहिए, ना कि मारना। ये तो बहुत ही गलत सोच है। आप बात करिए, आपके डाउट्स हैं उनको क्लियर करिए कि भाई क्या है, आप हमला कैसे कर सकते हैं, और आपको हमला नहीं करना चाहिए। आपकी सोच बताती है, डाउट्स होते हैं हर किसी को तो वो पूछा जा सकता है, पर ऐसे भीड़ में मारना ये तो बहुत ही गलत बात है।
में बस इतना ही। बने रहिए हमारे साथ IBN9NEWS में। मैं हूं आपके साथ साधना सिंह।